इसके पहले हमने डिस्कस किया था फार्माकोपिया। क्या होती है फार्माकोपिया, बताइए। फार्माकोपिया आपको फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री में भी पूछते हैं और फार्मास्यूटिक्स में भी पूछते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। फार्माकॉन मतलब drug, poeia means to make. Pharmacopoeia एक ड्रग रेसिपी बुक है। ड्रग्स बनाने के मेथड्स दिए हुए हैं स्टैंडर्ड। हर कंट्री की अपनी फार्माकोपिया होती है। इंडिया की आईपी इंडियन फार्माकोपिया, इसका फर्स्ट एडिशन कब आया था? 1955 में, और डॉक्टर पी एन घोष की चेयरमैनशिप में आया था। ब्रिटिश फार्माकोपिया, इन शॉर्ट इसको हम बीपी कहते हैं। आपने ड्रग्स पे लेबल पे देखा होगा मेंशन रहता है कि वो formulation किस फार्माकोपिया के अनुसार बनाई गई है। यदि बीपी लिखा होगा मतलब ब्रिटिश फार्माकोपिया। इसका फर्स्ट एडिशन आया था 1864 में। ये एडिशन सारे बहुत इंपॉर्टेंट है, कॉम्पिटेटिव एग्जाम में पूछे जाते हैं और आपको एग्जिट एग्जाम में भी आ सकते हैं, तो आप इनको नोट डाउन कर लिया करो, नोट्स बनाया करो। यूनाइटेड स्टेट्स फार्माकोपिया कब आई थी? 1820 में आई थी, ठीक है, 1820 में। अब फार्माकोपिया में मोनोग्राफ्स दिए हुए हैं। मोनोग्राफ्स में क्या होता है? ड्रग का केमिकल नेम, उसका आईयूपीएसी नेम, उसका फॉर्मूला, ड्रग की सॉल्युबिलिटी। हम formulation को डिजाइन करेंगे तो हमारा ड्रग किस सॉल्वेंट में सॉल्युबल है हमको पता होना चाहिए, तो हम इसके लिए एज अ रेफरेंस इस बुक को यूज करते हैं। ड्रग को हम कैसे आइडेंटिफाई करेंगे, ड्रग, ड्रग का पीएच क्या है, ड्रग हमारा एसिडिक है बेसिक है, उसका सारा डिस्क्रिप्शन, ओवरऑल डिस्क्रिप्शन फार्माकोपिया में मेंशन रहता है। इसलिए फार्माकोपिया के बिना ड्रग हम नहीं बना सकते। और जिन कंट्रीज के पास फार्माकोपिया नहीं होती है वो इंटरनेशनल फार्माकोपिया को as a reference book consider करती है। अब इसमें ड्रग का ऑप्टिकल रोटेशन कैसा है, फॉर एग्जांपल लीवो रोटेटरी है, डेक्स्ट्रो रोटेटरी है, ये सारी इंफॉर्मेशन दी रहती है। जैसे लिवो सिट्राजीन आता है तो सिट्राजीन का लीवो जो फॉर्म होता है वो ज्यादा इफेक्टिव होता है, तो वो हम एज अ ड्रग यूज करते हैं। लॉस ऑन ड्राइंग मतलब किसी ड्रग को यदि हम ड्राइंग करें, उसकी ड्रायर मैंने आपको पढ़ाए थे, ट्रे ड्रायर है, ड्राइंग क्यों की जाती है, ड्राइंग के क्या बेनिफिट्स हैं, ये मैं आपको पढ़ा चुका हूँ। तो किसी भी ड्रग को जब हम ड्राई करेंगे तो उसका कितना लॉस होगा, उसकी वैल्यू भी दी है। ड्रग का डोज क्या है, अप्रोप्रिएट डोज, ठीक है, ओवरडोज से टॉक्सिसिटी हो सकती है, और यदि हम डोज कम लेंगे तो हमें प्रॉपर थेराप्यूटिक इफेक्ट नहीं मिलेगा, हमारे मेडिकेशन लेने का पर्पस पूरा नहीं होगा। किसी ड्रग की ऐश वैल्यू कितनी है, ये सारी इंफॉर्मेशन दी होती है। फार्माकोपिया की शुरुआत तो 1944 से की गई थी, है ना, और 1948 में फार्माकोपियल कमीशन स्टैब्लिश किया गया था, जिसने इसका फर्स्ट एडिशन कब पास किया था? 1955 में, डॉक्टर बी एन घोष की चेयरमैनशिप में। ये सारा डेटा हमें पता होना चाहिए, ठीक है। और फार्माकोपिया पे शॉर्ट नोट लिखने के लिए आता है 5 मार्क्स का, तो ये क्वेश्चन आप सॉल्व कर लोगे, ये ऑलरेडी मैं पढ़ा चुका हूँ, जस्ट मैंने इसको हल्का सा सुपरफिशियली रिवाइज करवाया है। इसमें आपको कोई डाउट है?
हम्म, कब आया था आईपी का फर्स्ट एडिशन?
No sir.
पचपन में। सेकंड कब आया था? छियासठ में। उसके बाद पचासी में, फिर छियानवे में, है ना। उसके सारे एडिशन याद करने की कोशिश कीजिए, ठीक है। डोजेस फॉर्म की डेफिनेशन पूछी जाती है। डोजेस फॉर्म तो आपको पता ही है, ये एपीआई को कैरियर कर, एपीआई के लिए कैरियर की तरह काम करता है। ड्रग डिलीवरी सिस्टम में हमें बीमारी को ठीक करने के लिए दवाई को शरीर में पहुंचाना जरूरी है। टॉपिकल रूट जिसमें हम ऑइंटमेंट लोशन यूज करते हैं, है ना। इनहेलेशन रूट जिसमें एरोसोल्स आता है, नेबुलाइजर्स आता है, अस्थमेटिक पेशेंट को जो पंप्स यूज होते हैं, है ना। इनहेलेशन के थ्रू ड्रग लिया जाएगा, सीधे ये लंग्स के लंग्स में जाएगा और डिफ्यूजन के थ्रू हमारे ब्लड में डिजोल्व हो जाएगा। ड्रग का एक्शन देने के लिए ब्लड में जाना बहुत जरूरी है, ठीक है। और ओरल रूट जिसमें स्टमक में जाके लिवर को से पास होके ब्लड में सिस्टमिक सर्कुलेशन में जाएगा। और टॉपिकल रूट जहाँ पर साइट ऑफ एक्शन पे ही हमारा ड्रग अवेलेबल हम करवाते हैं, जैसे दांत खाज खुजली में जो हम ऑइंटमेंट लोशन यूज करते हैं, लिनिमेंट्स यूज करते हैं, तो वो इस कैटेगरी में आते हैं। तो डोजेस फॉर्म का क्लासिफिकेशन भी मैं आपको बता चुका हूँ, लिक्विड, सेमी सॉलिड, सॉलिड, है ना। लिक्विड में मोनोफेजिक, बाईफेजिक, बाईफेजिक में आपका इमल्शन सस्पेंशन आता है, और सिरप किसमें आएगा? मोनोफेजिक में। तो ये डोजेस फॉर्म का क्लासिफिकेशन भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। रूट ऑफ ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन पे क्वेश्चन आते हैं एग्जाम में कि कौन सा ड्रग किस रूट से दिया जाता है और उस रूट के फायदे नुकसान क्या है। ये इंपॉर्टेंट है, ये फर्स्ट ईयर में क्वेश्चन फार्मास्यूटिक्स में काफी पूछा जाता है। ड्रग का सिस्टमिक इफेक्ट क्या होता है, लोकल इफेक्ट क्या होता है, है ना। कुछ ड्रग्स इंटरनली यूज किए जाते हैं, मतलब शरीर में जाते हैं ब्लड में, और कुछ एक्सटर्नली यूज किए जाते हैं, जो टॉपिकल फॉर्मुलेशंस होती हैं वो एक्सटर्नली यूज की जाती है। जैसे आपने इनो का पाउडर यूज किया होगा, है ना, इनो इंटरनल यूज किया जाता है, है ना। कार्बोनेटिव होता है, गैस रिलीज करता है, स्टमक में यदि गैस का प्रॉब्लम है, एसिडिटी है, उस केस में यूज करते हैं, है ना। टॉपिकल formulation में आपने जैसे डेटॉल यूज किया होगा, कभी कहीं कट गया छिल गया उस पर आप डेटॉल लगाते हो, ये जनरल formulation से आपने अपनी डेली लाइफ रूटीन में कभी ना कभी यूज किया होगा, है ना। शेविंग करते हैं, कट गया छिल गया उस पर हम फिटकरी लगा लेते हैं, एस्ट्रिंजेंट इफेक्ट देता है, ये भी टॉपिकल इफेक्ट है। सैनिटाइजर आपने यूज किया, हैंड्स को आप सैनिटाइज करते हो, सैनिटाइजेशन मतलब किसी भी सरफेस से अ, आपको माइक्रोब्स को रिमूव करना है, ठीक है। तो alcohol seventy percent as a sanitizer use होता है, है ना। और ड्रग का एक्शन इस बात पे डिपेंड करता है कि ड्रग का रिलीज रेट क्या है। जैसे कोई ड्रग है, यदि वो उसका डिसइंटीग्रेशन डिसोल्यूशन टाइम कम है तो उसका एक्शन फास्ट रहेगा, है ना। सबसे ज्यादा फास्ट एक्शन आपको पेरेंटल के केस में मिलता है क्योंकि ड्रग इसमें डायरेक्टली सिस्टमिक सर्कुलेशन में जाता है, तो इमरजेंसी कंडीशन में हम पेरेंटल्स यूज करते हैं। लेकिन ये थोड़ा सा एक्सपेंसिव होता है और मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट भी इसकी ज्यादा होती है, है ना। टिश्यू नेक्रोसिस की पॉसिबिलिटी रहती है। ये सब आपको पता होना चाहिए, ये सब मैं पढ़ा चुका हूँ, आप इसको रिवाइज करेंगे, इसके नोट्स आपने बना लिए होंगे होपफुली। नोट्स बना रहे हो आप लोग? सानिया? हम्म,
Yes sir.
Novel drug delivery system मैंने आपको बताया था, है ना। नोवल ड्रग डिलीवरी सिस्टम के एग्जांपल्स क्या है? इम्प्लांट्स आते हैं, फिल्म्स, स्ट्रिप्स, लिपोसोम्स, प्रोड्रग, ये सबकी डेफिनेशन मैं आपको बता चुका हूँ। नैनो पार्टिकल्स क्या होते हैं, डेंड्राइमर्स क्या होते हैं, मल्टीपल इमल्शन, माइक्रो इमल्शंस, ये सब मैं आपको एक्सप्लेन कर चुका हूँ। आप इसको देख के वीडियो बना लीजिएगा, ठीक है। मेट्रोलॉजी क्या होती है ये भी मैंने बताया था आपको। साइंस ऑफ मेजरमेंट, है ना। ड्रग को हमको मेजर करना जरूरी है एक्यूरेट डोज एक्यूरेसी को मेंटेन करने के लिए, है ना। ओवरडोज भी हानिकारक है और कम डोज लेंगे तो उससे हमको ड्रग का फायदा नहीं मिलेगा, है ना। तो पाउंड, एक पाउंड में कितने ग्राम आते हैं ऐसा हमें आइडिया होना चाहिए। साढ़े चार सौ, चार सौ पचास ग्राम का एक पाउंड होता है। और एक किलो में कितने पाउंड आते हैं? पाउंड को हम एलबी से डिनोट करते हैं, टू पॉइंट टू एलबी एक केजी में। अब जैसे आपका एक ग्राम में थाउजेंड एम जी रहता है और एक हजार ग्राम का एक केजी होता है। तो ऐसे मेजरमेंट हमें पता होनी चाहिए। वन टेबल स्पून में कितना एमएल आता है, वन टी स्पून में कितना आता है, है ना, एक बूंद में कितने एमएल आते हैं, वन मिनिम क्या होता है, ये सब हमको पता होना चाहिए। आइसोटोनिक सॉल्यूशन मैंने आपको बताए थे, हाइपरटोनिक सॉल्यूशन बताए थे, हाइपोटोनिक सॉल्यूशन बताए थे। इसमें क्या प्रॉब्लम आती है? Zero point nine gram NaCl यदि हम हंड्रेड एम एल डिस्टिल वाटर में ऐड कर दे तो एनएस बन जाता है, नॉर्मल सेलाइन। और ये हमारे ब्लड के ऑस्मोटिक प्रेशर के बराबर इसका ऑस्मोटिक प्रेशर होता है। नहीं तो हमारे ब्लड में प्लाज्मोलाइसिस हो सकता है, मतलब प्लाज्मा हमारा ब्रेकडाउन हो सकता है और आरबीसीज में श्रिंकेज आ सकता है। और हाइपोटोनिक में भी प्रॉब्लम आएगा, है ना। तो ये कैसा होना चाहिए? आइसोटोनिक होना चाहिए, मतलब ब्लड के आइसोटोनिक। पीएच भी ब्लड के बराबर होना चाहिए, है ना। ब्लड का पीएच कितना होता है? सेवन पॉइंट फोर। तो हमारी formulation का भी पीएच हम मेंटेन करते हैं। पीएच मेंटेन के लिए हम बफर सॉल्यूशन यूज करते हैं। बफर सॉल्यूशन हम pharmaceutical केमिस्ट्री में भी पढ़ते हैं, ठीक है। एसिडिक बफर होता है, बेसिक बफर होता है। बफर क्या होते हैं? जैसे एसिडिक रेंज में पीएच को मेंटेन करना है तो हम उसमें बफर डाल देंगे तो पीएच में फ्लक्चुएशन नहीं आएगा। तो बफर की डेफिनेशन पूछी जाती है और उसके टाइप्स, pharmaceutical केमिस्ट्री का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं है, है ना। कॉमनली यूज ड्रग्स मैंने आपको बताए थे, कुछ इंजेक्शंस बताए थे पेरेंटल रूट से जो यूज किए जाते हैं, जैसे डाइक्लोफिनेक सोडियम, ये एनसेड कैटेगरी का ड्रग है, non steroidal anti inflammatory drug. ये पेन को कम करता है, एनाल्जेसिक इफेक्ट देता है। एनाल्जेसिया मतलब होता है पेन, और ये ड्रग्स क्या करते हैं, हमें पेन से राहत देते हैं। डाइक्लोफिनेक का डोज होता है seventy five M G, three three M L का इसका एम्पूल आता है। एम्पूल और वाइल में क्या डिफरेंस होता है? वाइल को हम मल्टीपल टाइम यूज कर सकते हैं और एम्पूल को हम सिंगल टाइम यूज कर सकते हैं। Three M three M L का एम्पूल है, एक बार उसको हम ब्रेक करके इंजेक्शन लोड करके पेशेंट को लगा सकते हैं।
आइदर आईएम और आईवी रूट से। किसी को जॉइंट में पेन हो रहा है, है ना, किसी को बहुत ज्यादा दर्द है कहीं पर, तो हम ये यूज करते हैं। लेकिन विसरल पेन के लिए हम सेंट्रल एनाल्जेसिक यूज करते हैं, वो भी आगे बताऊंगा। किन कंडीशन में नहीं दिया जाएगा, किसी पेशेंट की यदि किडनी फेलियर का प्रॉब्लम है उसको, है ना, उसको कार्डियोमेगैली हो गया। कार्डियोमेगैली क्या होता है, हार्ट में यदि स्वेलिंग आ गई है, इसको हम कार्डियोमेगैली कहते हैं। तो ये सब, और इसके और क्या रीजन है, जहां पर ये लगाया जाता है वहां पर टिश्यू नेक्रोसिस हो सकता है, ठीक है। पेरेंटल रूट से जो ड्रग दिए जाते हैं वो स्किल्ड पर्सन ही लगा सकता है, जिस नर्स को काफी एक्सपीरियंस हो, नहीं तो वहां पर गार्ड बन सकती है, है ना। डेल्टॉइड मसल में लगाया जाता है, आर्म पर, है ना, आपके अपर आर्म पर, और आ, कमर में लगाया जाता है ग्लूटॉइड मसल्स पर, बटक्स पर। पैरासीटामोल भी आता है, ये टैबलेट फॉर्म में भी आता है, इसका सिरप भी आता है बच्चों के लिए, और पेरेंटल रूट से भी दिया जाता है। आईवी और आईएम दोनों रूट से दे सकते हैं। डेंगू का जो बहुत तेज बुखार आता है उसमें वन ग्राम तक पैरासीटामोल देते हैं, और इसका दो एम एल का एम्पूल आता है जिसमें three hundred M G PCM होता है। पीसीएम को हम एसिटोमिनोफेन भी कहते हैं, ये इसका सिनोनिम होता है, ठीक है। और ये एक एंटीपायरेटिक कैटेगरी का ड्रग है, बुखार को कम करता है, हमारे शरीर के बढ़े हुए तापमान को कम करने का काम करता है। मॉर्फिन सल्फेट भी एक पेन किलर इंजेक्शन होता है। मॉर्फिन सल्फेट ये बहुत बहुत ज्यादा इंटेंस पेन यदि विसरल ऑर्गन में हो रहा है, जैसे हार्ट में पेन हो रहा है, किडनी स्टोन का पेन है, ऐसा कोई इंटरनल पेन है, तो उसको ये काफी अच्छा कवरेज देता है। तो एनाल्जेसिक ड्रग कुल मिला के पेन और बुखार और स्वेलिंग के स्वेलिंग को कम करने के लिए यूज किए जाते हैं। एंटी स्पाज्मोडिक ड्रग्स क्या होते हैं, जो एब्डोमेन पेन को कम करते हैं। एब्डोमेन एरिया के जो मसल्स हैं यदि उसमें स्पाज्म हो रहा है, पेट में किसी प्रकार का कोई दर्द हो रहा है, तो उस केस में एंटी स्पाज्मोडिक ड्रग यूज किए जाते हैं। एंटी एलर्जिक ड्रग्स क्या होते हैं, जो एलर्जी को कम करेंगे। एलर्जी क्या है, छींकना, खांसना, आंखों से पानी आना, रेडनेस, ईचिंग, रैशेज आना स्किन पे, ये सारी एलर्जिक रिस्पॉन्सेज हैं। तो इनको कम करने के लिए हम एंटी एलर्जिक ड्रग यूज करते हैं। एंटीबायोटिक कहाँ यूज करते हैं, जब हमें किसी सूक्ष्म जीव को मारना होता है, जो इन्फेक्शियस डिजीज होती हैं, बैक्टीरिया और वायरस की वजह से स्प्रेड होती हैं, ड्रॉपलेट इन्फेक्शन के थ्रू, सॉइल के थ्रू, वाटर के थ्रू, एयरबॉर्न इन्फेक्शन होते हैं, यूटीआई यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन हो सकता है, आरटीआई रिस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन। तो ये जितने भी इन्फेक्शन है, सॉफ्ट टिश्यू में इन्फेक्शन हो सकता है, तो इनके ट्रीटमेंट के लिए हम एंटीबायोटिक यूज करते हैं। एंटीबायोटिक जो सूक्ष्म जीव को मारे, इसमें भी एंटी फंगल है, एंटीवायरल है, ये डिफरेंट कैटेगरी ऑफ ड्रग है, antiviral, anti fungal, antibacterial. Antibacterial मतलब जो बैक्टीरिया को मारेगा। इसका एग्जाम्पल है जैसे सिफिक्सीम, थर्ड जनरेशन एंटीबायोटिक है, टैबलेट फॉर्म में भी आता है, इंजेक्शन फॉर्म में भी आता है, आईवी इन्फ्यूजन के साथ दिया जाता है।
अब किसी को कांस्टेंट ब्लीडिंग हो रही है, पाइल्स का पेशेंट है, उसकी ब्लीडिंग हमको रोकनी है तो हम कोएगुलेंट ड्रग यूज करते हैं। कोएगुलेंट में इथामसाइलेट का इंजेक्शन आता है, टैबलेट फॉर्म में भी आता है, इंजेक्शन फॉर्म में भी आता है। पाइल्स का पेशेंट है, लेटरिन जाता है, उसको ब्लीडिंग होती है, बूंद बूंद खून गिरता है, उसके खून को हमें रोकना है तो हम इथामसाइलेट रख देते हैं। ये एज अ कोएगुलेंट काम करता है, ब्लीडिंग को रोकता है। यदि हमको क्लॉट को डिसॉल्व करना है, है ना, क्लॉट को डिसॉल्व करना है तो हम एंटी कोएगुलेंट ड्रग देंगे। एंटी कोएगुलेंट ड्रग में हिपैरिन के इंजेक्शन दे सकते हैं हम, ठीक है, हिपैरिन का इंजेक्शन। जैसे किसी को ब्रेन स्ट्रोक का प्रॉब्लम है, ब्रेन को जो वेजल्स ब्लड सप्लाई कर रही है वो चोक हो चुकी हैं, तो उस क्लॉट को हमें डिसॉल्व करना है, थ्रम्बस को, तो हम हिपैरिन का इंजेक्शन यूज करते हैं, है ना। मॉर्फिन सल्फेट का डोज कितना होता है? मॉर्फिन एक नार्कोटिक कैटेगरी का ड्रग है, इसका हमको मेडिकल स्टोर पे विदाउट प्रिस्क्रिप्शन हम, हम नहीं दे सकते, और इसका मिसयूज होता है, ड्रग डिपेंडेंस कॉज करता है, नशे के लिए लोग इसको यूज करते हैं। कोडिन फॉस्फेट का कोरेक्स सिरप आता था, उस पर भी गवर्नमेंट ने बैन लगा दिया, ठीक है। तो मॉर्फिन सल्फेट एक पावरफुल एनाल्जेसिक है, इसका डोज होता है टेन एम जी पर एम एल का, इसका एम्पूल आता है, I am root से दिया जाता है। और जो सीवियर पेन होता है, सीवियर पेन मतलब बहुत ज्यादा इंटेंस पेन, जबरदस्त वाला पेन, उसमें ये यूज किया जाता है। या post operative pain, post operative pain क्या होता है? सर्जरी के बाद का जो दर्द होता है, जैसे सर्जरी कर दी उस टाइम पे तो पेशेंट जनरल एनेस्थीसिया में रहता है, बेहोश रहता है, उसको कुछ पता नहीं चलता। अब जब वो बाहर आएगा तो उसको पेन होगा, तो इन इंजेक्शन का यूज किया जाता है जब पेशेंट हॉस्पिटलाइज्ड रहता है, वहाँ वो नर्स, डॉक्टर और मेडिकल स्टाफ के सुपरविजन में रहता है। अब इसके साइड इफेक्ट भी होते हैं क्या मॉर्फिन सल्फेट के? हाँ, साइड इफेक्ट भी होते हैं। ये नर्व्स को डैमेज करता है, मेमोरी लॉस कॉज करता है, एमनेसिया, एमनेसिया मैंने आपको बताया था, ये भी कुछ दवाइयों का कुछ दवाइयों का साइड इफेक्ट होता है। एमनेसिया मतलब लॉस ऑफ मेमोरी, भूल जाना, पेशेंट भूलने लगता है चीजों को। कॉन्ट्राइंडिकेशन भी मैंने आपको बताया था, कुछ ऐसी परिस्थितियाँ होती है, कुछ ऐसी कंडीशंस होती हैं जिसमें पर्टिकुलर कोई ड्रग प्रिस्क्राइब नहीं किया जाता। जैसे हम मॉर्फिन सल्फेट किसको नहीं देंगे? जिसको हेड इंजुरी है, जिसको कोमा में जो पेशेंट है, हेड इंजुरी में क्यों नहीं देंगे? क्योंकि ये इंट्राक्रैनियल प्रेशर को बढ़ा देगा, तो इसलिए कॉन्ट्राइंडिकेटेड रखा गया है। एंटीस्पाज्मोडिक का एग्जाम्पल बताइए, मोस्ट कॉमनली यूज ड्रग इसमें क्या है? डाइसाइक्लोमीन सुना होगा आपने, डाइसाइक्लोमीन ड्रग है, ड्रोटावेरिन एचसीएल है और हायोसाइमिन है। ये तीनों ड्रग एंटीस्पाज्मोडिक होते हैं, पेट दर्द में यूज किए जाते हैं और पेरेंटल रूट से दिए जाते हैं, इंजेक्शन फॉर्म में आते हैं ये। डाइसाइक्लोमीन, ड्रोटावेरिन एचसीएल, एचसीएल के साथ इसका सॉल्ट बनाया गया है। ड्रग का सॉल्ट फॉर्म में क्यों दिया जाता है? इधर बेसिक और एसिडिक सॉल्ट के फॉर्म में, ताकि ड्रग हमारा स्टेबल रहे और उसकी इफिकेसी ज्यादा बढ़िया है, नहीं तो हमारा ड्रग डिग्रेड हो सकता है। हायोसाइमिन का इंजेक्शन आता है। अब जैसे डाइसाइक्लोमीन की बात करें तो इसमें ten M G one M L का इसका एम्पूल आता है, ठीक है। आईएम से भी दे सकते हैं, आईवी से भी दे सकते हैं। यदि बहुत ज्यादा इमरजेंसी है तो आईवी से दिया जाता है, और थोड़ा टाइम है हमारे पास तो आईएम से दिया जाता है। आईएम से एक्शन लंबे समय तक बना रहता है और आईवी से एकदम से एक्शन, मतलब फास्ट एक्शन आता है बहुत। तो यदि हाइपर सेंसिटिविटी रिएक्शन होती है तो पेशेंट को बचाना मुश्किल होता है, इंजेक्शन के साइड इफेक्ट से पेशेंट की जान बहुत जल्दी चली जाती है। स्टमक पेन में यूज होगा, है ना। यदि स्टमक में जैसे पेन हो रहा है तो उसमें हम इसको यूज कर सकते हैं। लीवर में यदि पेन हो रहा है, कोई ऐसा पेशेंट है जिसको हिपैटोमेगैली हो गई है, उसके लीवर में सूजन आ गई है बहुत ज्यादा हैवी ड्रिंक करने की वजह से लीवर सूज गया है, या फैटी लीवर की वजह से प्रॉब्लम हो रही है, तो उस केस में दिया जाएगा। अपेंडिक्स का प्रॉब्लम हो रहा है, अपेंडिक्स बढ़ गया है, किडनी स्टोन हो गया है है ना, तो उस केस में भी एंटीस्पाज्मोडिक ड्रग्स दिए जाते हैं। अब इनके कुछ साइड इफेक्ट्स भी होंगे। दवाई के डिजायर्ड इफेक्ट के साथ साइड इफेक्ट भी होते हैं। डिजायर्ड इफेक्ट वो जिसके लिए दवाई ली जा रही है, अनडिजायर्ड इफेक्ट वो होता है, साइड इफेक्ट वो होता है जो हमें मुफ्त में मिल जाता है। हर चीज के फायदे के साथ साथ नुकसान जुड़े होते हैं। तो उसका नुकसान क्या है, दवाई खाने पर पेशेंट को थोड़ा सा धुंधला दिखता है, पर ये साइड इफेक्ट केवल पाँच दस परसेंट पेशेंट में ही आते हैं। सौ पेशेंट को दवाई दोगे तो पाँच से दस पेशेंट में ही आएगा। पेशेंट का ब्लड प्रेशर ड्रॉप हो सकता है, लो बीपी हो सकता है पेशेंट को बिकॉज ऑफ ड्रग। तो ये ड्रग के कॉमन साइड इफेक्ट्स हैं। और ये ड्रग कॉन्ट्राइंडिकेटेड है प्रेगनेंसी में, गर्भवती महिलाओं को नहीं दी जाती है ये, और छोटे बच्चों को, छोटे बच्चे जिनकी एज सात वर्ष से कम है, ऐसे बच्चों को ये ड्रग नहीं दिया जाएगा। एंटी ये आपका डाइसाइक्लोमिन ड्रग, ठीक है। My voice is clear? आवाज आ रही है सानिया?
Yes sir.
ड्रोटावेरिन एचसीएल का भी इंजेक्शन आता है, आईएम आईवी रूट से दे सकते हैं। फोर्टी एम जी इसका डोज होता है, ठीक है। टू एम एल का इसका एम्प्यूल आता है। और अस्थमा के पेशेंट में कॉन्ट्रा इंडिकेटेड होता है, और छोटे बच्चों में ये भी एंटी स्पाज्मोडिक ड्रग है। पीपीआई के इंजेक्शन आते हैं, ये तो आपको पता ही है, ओमेप्राजोल, लेंसेप्राजोल और आपका रैनिटिडिन एसिलॉक, लेकिन एसिलॉक एंटागोनिस्ट होता है, वो इस कैटेगरी में नहीं आता। पीपीआई में केवल आपका ओमेप्राजोल आएगा, लेंसेप्राजोल आएगा और पेंटेप्राजोल आएगा, ठीक है। फोर्टी एम जी का इसका वाइल आता है, और एम्प्यूल फॉर्म में भी आता है, आईवी इन्फ्यूजन के साथ दे सकते हैं। अल्सर के ट्रीटमेंट में यूज किया जाता है। अल्सर मतलब स्टमक में म्यूकस में वुंड का फॉर्मेशन हो जाना, ये बहुत ज्यादा मसालेदार खाने से होता है, अल्कोहल कंजप्शन से होता है, ठीक है। और वोमिटिंग आ रही है, एच पाइलोरी का इन्फेक्शन हो गया है, तो उन सब के मैनेजमेंट ट्रीटमेंट में ये ओमेप्राजोल ड्रग यूज किया जाता है। इसका साइड इफेक्ट क्या है? इसका यूज करने से कुछ पेशेंट में बॉडी में स्वेलिंग आ जाती है, ठीक है। कॉन्ट्रा इंडिकेटेड है प्रेगनेंसी में और चाइल्ड में, और इडीमा के पेशेंट में। इडीमा मतलब जिसकी किडनी डैमेज हो चुकी है और बॉडी में स्वेलिंग रहने लगी है, पेडल इडीमा बताया था ना मैंने आपको। पेडल इडीमा क्या होता है, पेडल इडीमा बताओ, याद आ रहा है? पेडल इडीमा क्या होता है?
हम्म, पैरों में सूजन आना, पैडल एडिमा, याद रखना आप। जेंटामाइसिन इंजेक्शन कहाँ यूज होता है? ये एक एंटीबायोटिक इंजेक्शन होता है है ना। एम्पुल भी आता है, वाइल भी आता है। ठीक है, twenty M G, forty M G और एटी एम जी की स्ट्रेंथ में मार्केट में अवेलेबल होता है। I am I V route से दिया जाता है। इन्फेक्शन के ट्रीटमेंट में, बैक्टीरियल इन्फेक्शन जैसे डायरिया हो सकता है, एब्सिस के ट्रीटमेंट में, आपका स्किन में कोई इन्फेक्शन हो गया है, टॉपिकल इन्फेक्शन, गैस्ट्राइटिस हो गया है, मतलब स्टमक में इन्फेक्शन, कुछ उल्टा सीधा खा लिया है, खाने पीने से कोई बैक्टीरिया अंदर चला गया है, है ना। साइड इफेक्ट क्या है इसके? ग्रोथ रिटार्डेशन और एनी, एनीमिया। एनीमिया मतलब लैक ऑफ ब्लड, इसमें हीमोग्लोबिन की डेफिशिएंसी हो जाती है एनीमिया में। ठीक है, सीबीसी से इसका हम डायग्नोसिस कर सकते हैं। ग्रोथ रिटार्डेशन क्या होता है? छोटे बच्चों को यदि इंजेक्शन दिया जाएगा तो वो बढ़ नहीं पाएँगे, उनकी ग्रोथ नहीं हो पाएगी। ठीक है, उनकी ग्रोथ नहीं हो पाएगी, वो ठिंगने से रह जाएँगे, उतने हष्ट पुष्ट हट्टे कट्टे मतलब नहीं रहेंगे वो। तो ये ग्रोथ रिटार्डेशन का इशू आता है। एम्पीसिलिन आपने बहुत ज्यादा सुना होगा, ढाई सौ एम जी, पाँच सौ एम जी और वन ग्राम में आता है ये स्ट्रेंथ में, है ना। I am I V route से देते हैं। ये भी एक एंटीबायोटिक होता है। जैसे किसी को टॉन्सिलाइटिस हो गया है, आरटीआई हो गया है, यूटीआई है, ओटाइटिस मीडिया में इन्फेक्शन हो गया है, मतलब कान में इन्फेक्शन, है ना, नदी में तैरने गए पानी चला गया कान में, कान में इन्फेक्शन हो गया, दर्द हो रहा है, पसा रहा है है ना, कान बह रहा है, तो उसमें ये एम्पीसिलिन का इंजेक्शन यूज करते हैं। इसके साइड इफेक्ट भी होते हैं, जैसे एनीमिया हो सकता है, बोन मैरो डिप्रेशन हो जाता है। बोन मैरो डिप्रेशन की वजह से क्या होगा? आरबीसीएस का फॉर्मेशन नहीं होगा, है ना, तो एनीमिया हो जाएगा। कौन और अ, इसके साइड इफेक्ट क्या है? कॉन्स्टिपेशन हो सकता है, ठीक है, डायरिया हो सकता है। और ये एनीमिया और हाइपर सेंसिटिविटी के जो पेशेंट्स होते हैं उनमें ये कॉन्ट्राइंडिकेटेड होता है। सेप्टॉक्सोन भी एक एंटीबायोटिक है। ये ढाई सौ एम जी, पाँच सौ M G, one gram, two gram तक स्ट्रेंथ में अवेलेबल है। I am I V route से दिया जाता है, आईवी इन्फ्यूजन के थ्रू भी दिया जाता है ये, है ना। टाइफॉइड के ट्रीटमेंट में यूज होता है। ठीक है, या यूटीआई हो गया, अपर रिस्पायरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन हो गया, रिस्पिरेटरी डिजीज हो गई, है ना। सर्जरी के बाद भी कोई इन्फेक्शन ना हो तो उसको कवर करने के लिए। गोनोरिया जो होती है sexually transmitted disease, sexually transmitted disease में क्या आता है? सिफेलिस और गोनोरिया। ये मल्टीपल पार्टनर के साथ इंटरकोर्स करने से होने वाला जेनाइटल्स में एक इन्फेक्शन होता है गोनोरिया। ये भी मैंने आपको पढ़ाया था। तो इसके इलाज में सेफ्ट्रियाक्सोन का इंजेक्शन लगाया जाता है, और इस इंजेक्शन को स्लो लगाया जाता है, नहीं तो पेशेंट को वोमिटिंग होने की पॉसिबिलिटी रहती है। साइड इफेक्ट्स क्या होते हैं इसके? एनीमिया हो सकता है, और एनीमिया हो सकता है, एनीमिया अभी आपको बताया, हीमोग्लोबिन का लेवल कम हो जाएगा। कॉन्ट्रा इंडिकेटेड है ये प्रेगनेंसी में, और जो पेशेंट में हाइपर सेंसिटिविटी रिएक्शन देखा गया है तो वहाँ पर ये कॉन्ट्रा इंडिकेटेड है। कॉन्ट्रा इंडिकेशन मतलब अभी बताया था आपको, बताओ क्या होता है कॉन्ट्रा इंडिकेशन, क्या होता है? सानिया बताओ बेटा।
किसी विशेष परिस्थिति में कोई दवाई नहीं देंगे, जैसे कोई दवाई छोटे बच्चों को नहीं दी जाती, बूढ़े बुजुर्गों को नहीं दी जाती, गर्भवती महिलाओं को नहीं दी जाती, लैक्टेटिंग वुमेन को नहीं दी जाती। जो महिलाएँ अपने छोटे बच्चों को दूध पिला रही हैं उनके मिल्क से यदि दवाई का सिक्रीशन होगा तो वो दवाई उनके बच्चों में चली जाएगी, और बच्चों के ऑर्गन तो अभी डेवलपिंग फेज में है, है ना, तो वो दवाई बच्चों को नुकसान पहुँचा सकती है। ठीक है, तो इसी को हम इसलिए कॉन्ट्राइंडिकेटेड रखा गया है कुछ ड्रग्स को। एविल का इंजेक्शन कहाँ यूज करते हैं? ये एलर्जी को कम करता है, ठीक है, एंटी एलर्जिक, और ये इमरजेंसी ड्रग में भी यूज होता है। इसका डोज होता है twenty two point seven five M G, दो एम एल का इसका वाइल आता है। I am आई वी दोनों रूट से दे सकते हैं। एलर्जिक कंडीशन के मैनेजमेंट में यूज होता है, स्किन पे रैशेज आ गए हैं, किसी को कॉमन कोल्ड का प्रॉब्लम है, उसमें भी यूज होता है, किसी भी प्रकार की कोई भी एलर्जी हो। साइड इफेक्ट क्या है? ये स्लीपलेसनेस कॉज करता है, मतलब इसको देने के बाद पेशेंट को नींद नहीं आती, डिजीनेस, चक्कर आते हैं, घबराहट होती है, उसका मुँह सूखने लगता है, है ना, ग्रोथ रिटार्डेशन कॉज करता है, और प्रेगनेंसी में और हाइपर सेंसिटिविटी के पेशेंट में ये कॉन्ट्राइंडिकेटेड होता है। डेक्सोना का भी इंजेक्शन काफी कॉमनली यूज होता है, फोर एम जी का इसका स्ट्रेंथ का वाइल आता है, I am I V route से दे सकते हैं। कोई भी जैसे सूजन हो, अस्थमा का पेशेंट हो, लो बीपी का पेशेंट हो, उनमें ये यूज किया जाता है। साइड इफेक्ट क्या है इसका? बोन मैरो डिप्रेशन हो जाता है। बोन मैरो डिप्रेशन की वजह से क्या होगा? एनीमिया हो सकता है, रेड बोन मैरो में फॉर्मेशन होता है आरबीसीएस का, ठीक है, तो बोन मैरो डिप्रेशन हो सकता है। और कॉन्ट्रा इंडिकेटेड है आपका जिस पेशेंट का लीवर डैमेज है, जिसको हार्ट डिजीज है, और प्रेग्नेंट वुमेन में ये कॉन्ट्रा इंडिकेटेड रखा गया है। ये कॉमनली यूज कुछ इंजेक्शंस हैं, है ना, जिसके जिसका आपको रफली आइडिया होना चाहिए। अब हम अपने मेन टॉपिक पे आते हैं जो आज हम डिस्कस करेंगे, pharmaceutical powders. पाउडर्स क्या है आपका? ये सॉलिड डोजेस फॉर्म में आता है, ठीक है। यूनिट डोजेस फॉर्म में आपका टैबलेट कैप्सूल आता है। जो पाउडर होते हैं वो भी दो टाइप के होते हैं, सिंपल पाउडर और कंपाउंड पाउडर। सिंपल पाउडर में जो मेडिकामेंट है वो एक ही एक ही मेडिकामेंट होगा, और कंपाउंड पाउडर में दो या दो से ज्यादा हो सकते हैं, एक से ज्यादा दो है तो वो कंपाउंड पाउडर में आएगा। इफरवेशन ग्रैन्यूल्स भी हम यूज करते हैं, पाउडर से ही ग्रैन्यूल बनाए जाते हैं, ठीक है। इफरवेसेंट पाउडर क्या होते हैं? ये ऑर्गेनिक एसिड और एल्केली के मिक्सचर होते हैं। ऑर्गेनिक एसिड का क्या एग्जांपल हो सकता है? जैसे सिट्रिक एसिड है, टार्टरिक एसिड है, ये एग्जांपल्स है आपके ऑर्गेनिक एसिड के। और एल्केली का एग्जांपल क्या है? सोडियम बाइकार्बोनेट, खाने का सोडा, है ना, तो इसका मिक्सचर होता है। और जब हम इसमें पानी ऐड करते हैं तो इसमें सीओ टू रिलीज होता है। इनो देखा है आपने? डिस्प्रिन को देखा है? डिस्प्रिन जैसी पानी में डालते हैं, है ना, ऐसा लगता है डिस्प्रिन तुरंत घुलता है, दर्द का अंत तुरंत, डिस्प्रिन, है ना। तो इसमें ये इफरवेशन ग्रेन्यूल से बनाया जाता है। तो ये ड्रग की पावर भी शो करता है, थोड़ा सा साइकोलॉजिकल इफेक्ट पेशेंट पे पड़ता है कि ये ड्रग बड़ा जबरदस्त है, क्योंकि जैसे ही पानी में जाता है तो ऐसे ही बुलबुले निकलने लगते हैं एकदम से, तो उसकी रिएक्टिविटी शो होती है, ठीक है। कार्बोनेटेड वाटर, है ना, डिस्प्रिन, और इसमें हम फ्लेवरिंग एजेंट भी डालते हैं। यदि हम ग्रैन्यूल्स को ओरल रूट से ले रहे हैं तो हम इसमें फ्लेवरिंग एजेंट डालेंगे, कलरिंग एजेंट डालेंगे, हमारे formulation को हम एलिगेंस को बढ़ाएँगे। ठीक है, तो ये आपके इस इफरवेसेंट ग्रैन्यूल्स होते हैं। ठीक है, यूटेक्टिक मिक्सचर क्या होता है, ये डेफिनेशन पूछी जाती है तीन नंबर में एग्जाम में। यूटेक्टिक मिक्सचर क्या होता है बताओ? मिक्सचर ऑफ टू लिक्विड, दो या दो से ज्यादा लिक्विड को जब हम मिला देते हैं और उनका जो बॉइलिंग पॉइंट है, मेल्टिंग मेल्टिंग पॉइंट है वो कम हो जाता है। सपोज जैसे लिक्विड ए है, लिक्विड बी है, लिक्विड ए का सिक्सटी डिग्री सेल्सियस है, लिक्विड बी का सपोज सेवेंटी डिग्री सेल्सियस है, पर जब हम दोनों को ऐड करेंगे, ए प्लस बी कर देंगे, तो उसका जो नेट नेट अब जो मेल्टिंग पॉइंट होगा वो थर्टी फाइव फोर्टी के आसपास होगा। ठीक है, तो इसी को हम यूटेक्टिक मिक्सचर कहते हैं। ये डेफिनेशन एग्जाम में दो तीन नंबर में पूछी जाती है, आपको पता होना चाहिए, है ना। ड्रग डिजाइनिंग क्या होती है? कोई हमारे पास मॉलिक्यूल है, एपीआई है, तो हम उसका कौन सा डोजेस फॉर्म बनाएँगे, टैबलेट, कैप्सूल, किस फॉर्म में हम उसको देंगे, है ना, पेरेंटरल, टॉपिकल, जैसी हमारी नीड होगी उस हिसाब से हम उसका ड्रग को डिजाइन करेंगे। इसी को हम बोलते हैं formulation development. हाइग्रोस्कोपिक powders क्या होते हैं? ऐसे पाउडर जो कि वाटर को एब्जॉर्ब करते हैं सराउंडिंग से और पेस्ट लाइक कंसिस्टेंसी पे आ जाते हैं, पेस्ट लाइक कंसिस्टेंसी बना लेते हैं। इसका एग्जाम्पल है एल्केलॉइडल ड्रग्स जो होते हैं। एल्केलॉइड आपने पढ़ा है ना कोग्नोसी में, सेकेंडरी मेटाबोलाइट्स होता है जो कि ह्यूमन बीइंग में थेराप्यूटिक इफेक्ट देता है, फाइटोकेमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट होता है। और प्रीलिक्विसेंट होते हैं, ये क्या होते हैं? ये ऐसे पाउडर होते हैं जो लिक्विफाई हो जाते हैं, इसमें एंजाइम्स आते हैं मोस्टली, जैसे आपका पेप्सिन है, है ना, ये एंजाइम मॉइस्चर को एब्जॉर्ब करके लिक्विफाई होने लगते हैं। और फ्लोरोसेंट पाउडर क्या होते हैं? ये हाइड्रेटेड सॉल्ट होते हैं। इसका एग्जांपल है जैसे एलम है, एट्रोपिन सल्फेट है, ये सॉल्ट बना लेते हैं, हाइड्रेटेड सॉल्ट। जैसे आपने देखा होगा ना किसी चीज के साथ रहता है seven H two O, three H two O, मतलब उसके साथ वाटर प्रेजेंट रहता है। और एनहाइड्रस सॉल्ट मतलब जिसमें वाटर वाटर प्रेजेंट नहीं रहता है। तो वाटर को रिमूव करने के लिए हम उसमें उसके ग्रेन्यूल्स बना लेते हैं, ठीक है, उसका एनहाइड्रस फॉर्म में उसको लेके आ जाते हैं। तो ये आपको समझ में आया पाउडर के टाइप? कोर्स पाउडर होते हैं, फाइन पाउडर होते हैं, वेरी फाइन पाउडर होते हैं। ये पाउडर के पार्टिकल साइज के आधार पे उनको क्लासिफाइड किया गया है, ये भी मैं आपको पढ़ा चुका हूँ। इसमें आपका जैसे सीव नंबर से हम पास करते हैं पाउडर को, तो जब पाउडर नीचे फिल्टर होता है तो जैसे एट नंबर सीव से निकलेगा, टेन नंबर सीव होती है, ट्वेंटी नंबर, इस टाइप से। मतलब उसमें पर एक निश्चित एरिया में कितने होल्स हैं, होल्स यदि बढ़ेंगे तो फिर हमारा पाउडर फाइन होता चला जाएगा। ठीक है, तो ये है आपका पाउडर, pharmaceutical powder. कर लोगे सानिया, एग्जाम में आएगा तो? हम्म, सानिया, इनकम्पैटिबिलिटी क्या होती है? इनकम्पैटिबिलिटी तीन प्रकार की होती है, फिजिकल, केमिकल और थेराप्यूटिक। ठीक है। इनकम्पैटिबिलिटी क्या होती है? हमारा जो डोजेस फॉर्म होता है इसमें कंपोनेंट्स होते हैं, इसमें आपका एपीआई होगा, drug component, non drug component. Non drug component में एक्सिपिएंट आएंगे। तो हमारा जो एपीआई है और जो नॉन ड्रग कंपोनेंट है वो कंपैटिबल होना चाहिए, और नॉन ड्रग कंपोनेंट भी आपस में कंपैटिबल होना चाहिए, नहीं तो हमारे formulation की इफिकेसी कम हो जाएगी, सेफ्टी कम हो जाएगी, अपीयरेंस उसका कम हो सकता है, उसका कलर डिस्टर्ब हो सकता है, उसकी स्टेबिलिटी कम हो सकती है, है ना, अनडिजायर्ड इफेक्ट आ सकता है। तो ये सारी प्रॉब्लम्स देखी जा सकती है। हम जिस मेडिसिनल पर्पज से उस formulation को ले रहे हैं वो भी कम हो सकता है उसका मेडिसिनल इफेक्ट। तो फिजिकल इनकम्पैटिबिलिटी का एग्जांपल क्या है? टू इमिजिबल लिक्विड, दो चीजें आपस में नहीं मिल रही है तो हम उसको मिला के इमल्शन बनाते हैं, जिसके लिए हम सस्पेंडिंग एजेंट यूज करते हैं, जिसको हम सरफेक्टेंट भी कहते हैं। ये इंटरफेशियल टेंशन को क्या करते हैं? इंटरफेशियल टेंशन को कम कर देंगे, ठीक है, सरफेस टेंशन को कम कर देंगे और इंटरफेशियल टेंशन को बढ़ा देंगे। नेक्स्ट होता है इंसॉल्युबिलिटी, जैसे कैम्फर और वाटर, पानी में कैम्फर नहीं घुलता है, ठीक है, पानी में कैम्फर नहीं घुलता है। यदि हम पानी में घोलने की कोशिश करेंगे तो नहीं घुलेगा। अब ये प्रॉब्लम का सॉल्यूशन क्या है? हम इसमें सॉल्युबलाइजिंग एजेंट यूज करेंगे, जो घोलक होते हैं, ये घोलने का काम करते हैं। प्रेसिपिटेशन, प्रेसिपिटेशन जैसे हमने वाटर और रेजिन को जब हम मिलाएंगे तो रेजिन का प्रेसिपिटेशन हो जाएगा। तो ये सब फिजिकल इनकम्पैटिबिलिटी के एग्जाम्पल है। लिक्विफिकेशन, लिक्विफिकेशन हो सकता है। अब थेराप्यूटिक इनकम्पैटिबिलिटी की बात करें तो इसमें ओवरडोज की वजह से हो सकती है, कॉन्ट्रा इंडिकेशन की वजह से हो सकती है, और ड्रग ड्रग इंटरेक्शन हो सकता है। जैसे हम मिल्क के साथ टेट्रासाइक्लिन नहीं देते क्योंकि मिल्क में कैल्शियम होता है, उसमें कॉम्प्लेक्सेशन किलेशन की प्रॉपर्टी होती है, वो एंटीबायोटिक के साथ किलेशन बना लेगा तो एंटीबायोटिक एब्जॉर्ब नहीं होगी, उसका एक्शन हमें नहीं मिलेगा, ठीक है। ओवरडोज की वजह से हो सकती है, और आपका कॉन्ट्रा इंडिकेशन हो सकता है, जैसे किसी विशेष परिस्थिति में कोई ड्रग नहीं दी जाती। तो ये सब थेराप्यूटिक इनकम्पैटिबिलिटी में आता है। तो ये है आपका इनकम्पैटिबिलिटी। तो एक क्वेश्चन आता है आपको, शैम्पू क्या होते हैं, है ना। शैम्पू, शैम्पू में surface surface active agent add करके इनको बनाया जाता है, और ये डर्ट को रिमूव करते हैं, ग्रीस को रिमूव करते हैं, हमारे स्कैल्प को साफ करते हैं, ठीक है। वाटर सॉल्युबल होते हैं शैम्पू, और हेयर क्लीनिंग के काम आते हैं, जिससे हमारे हेयर साफ सुथरे रहते हैं, बल्कि रहते हैं और खूबसूरत नजर आते हैं। अब इसकी आइडियल प्रॉपर्टी क्या है? इसमें अ, बहुत ज्यादा ग्रीसीनेस नहीं होनी चाहिए, डर्ट को और हमारे स्कैल्प को क्लीन करने की पावर होनी चाहिए, नॉन टॉक्सिक होना चाहिए, नॉन इरिटेंट होना चाहिए, और इसका स्मॉल अमाउंट हम यूज करें तो ज्यादा बेहतर रिजल्ट आना चाहिए।
और इसमें स्मूथनेस होनी चाहिए, ये सारी प्रॉपर्टी इसमें होनी चाहिए। अब ऑप्थेल्मिक प्रिपरेशन पे भी क्वेश्चन आता है, define sterile dosage form, write the ideal characteristics and excipient used in preparation of sterile dosage form. तो इसमें ऑप्थेल्मिक प्रिपरेशंस आते हैं, इंजेक्टेबल्स आते हैं, जिसमें पेरेंटरल है। इसका आइडियल प्रॉपर्टी क्या होना चाहिए, it should be sterile. Sterile मतलब फ्री फ्रॉम माइक्रोब्स, कंटामिनेशन नहीं होना चाहिए। कंटामिनेशन मतलब अटैक ऑफ माइक्रोब्स। आइसोटोनिक होना चाहिए, अभी आपको बताया था हाइपरटोनिक भी होगा तो प्रॉब्लम होगी, हाइपर भी नहीं होना चाहिए, हाइपो भी नहीं होना चाहिए, आइसो होना चाहिए, मतलब इसका ऑस्मोटिक प्रेशर ब्लड के बराबर होना चाहिए। फ्री फ्रॉम पायरोजन, कोई पायरोजन नहीं होना चाहिए। पायरोजन क्या होता है, बैक्टीरिया जब मेटाबॉलिज्म करता है तो जो एंडोटॉक्सिन्स रिलीज करता है उसी को हम पायरोजन्स कहते हैं, और ये फीवर कॉज करते हैं ह्यूमन बींग्स में। इसमें क्लैरिटी होनी चाहिए, कोई भी फॉरेन मटेरियल नहीं होना चाहिए। इसका जो पीएच रेंज है वो ब्लड के पीएच रेंज के इक्वल होना चाहिए, 7.4। और फिजिकली और केमिकली स्टेबल होना चाहिए, इट शुड बी प्योर, शुद्ध होना चाहिए। पेरेंटल एक ऐसे डोजेस फॉर्म है जो कि सिस्टेमिक सर्कुलेशन में एब्जॉर्ब होकर एक्शन देते हैं, नीडल सिरिंज की हेल्प से इंसर्ट किए जाते हैं। इसमें इंट्रावेनस है, इंट्रामस्कुलर है, इंट्राडर्मल है, सबक्यूटेनियस रूट के थ्रू दिए जाते हैं। और ये sterile dosage form, sterile dosage form में एक्सिपिएंट भी यूज किए जाते हैं, जैसे इसमें एक्वस व्हीकल वाटर यूज कर सकते हैं, नॉन एक्वस में ऑयल यूज कर सकते हैं, और पीजी यूज कर सकते हैं, एडजुवेंट यूज कर सकते हैं, सॉल्युबलाइजिंग एजेंट डालते हैं, स्टेबलाइजर और एंटीऑक्सीडेंट, बफर एजेंट, ये सब फार्मास्यूटिकल एड्स होते हैं। Antibacterial agent, chelating agent, suspending, emulsifying, wetting agent, tonicity factors, ये सब इसमें ऐड किए जाते हैं। शैम्पू, शैम्पू तो आप आएगा तो कर ही लोगे, है ना। अब इसमें आपको, इसमें एक क्वेश्चन और आता है, describe evaluation of sterile parenteral formulation ophthalmic preparation. इसमें आपका क्लैरिटी टेस्ट आता है, हम क्लैरिटी चेक करते हैं व्हाइट टाइल पे, है ना, व्हाइट बैकग्राउंड या ब्लैक बैकग्राउंड का यूज करके हम एम्पूल को रख के देखते हैं कि उसमें क्लैरिटी है या नहीं। लीक टेस्ट करके देखते हैं, इसके लिए हम मिथाइलिन ब्लू डाई का वन परसेंट सॉल्यूशन बनाते हैं, उसमें एम्पूल को डिप करते हैं तो उससे हमें लीकेज का पता चल जाता है। पायरोजन टेस्टिंग करते हैं जिसमें हम रैबिट टेस्ट और लाल टेस्ट का यूज करते हैं। रैबिट टेस्ट में हम सिक्स हेल्थी रैबिट लेते हैं और उनको थर्मोमीटर से एनस में थर्मोमीटर डाल के उनका बॉडी टेम्परेचर मेजर कर लेते हैं। उसके बाद में हम ड्रग देते हैं उनको हमारा, और फिर उसका बॉडी टेम्परेचर मेजर करते हैं। ड्रग ड्रग देने के बाद बॉडी का टेम्परेचर रैबिट का नहीं बढ़ना चाहिए, यदि बढ़ेगा तो इससे कंफर्म हो जाएगा कि हमारा जो ड्रग है उसमें पायरोजन प्रेजेंट है। ऐसे ही लाल टेस्ट, ये टेस्ट भी मैं आपको एक वीडियो में समझा चुका हूँ, है ना। और ऑप्थेल्मिक प्रिपरेशन जिसमें आई ड्रॉप्स आते हैं, आई ऑइंटमेंट्स आते हैं। और इस प्रिपरेशन में हम क्या डालते हैं, वेटिंग एजेंट डालते हैं जिसमें पॉलीविनाइल अल्कोहल्स हैं, पॉलीसॉर्बेट हैं। एंटी माइक्रोबियल एजेंट में बेंजाकोनियम है जो कि आई ड्रॉप्स में डाला जाता है। आंखों में इन्फेक्शन हो जाए तो आंखों में जो दवाई डालते हैं ड्रॉप बाय ड्रॉप, उसको हम आई ड्रॉप्स कहते हैं। आइसोटोनिसिटी एडजस्ट की जाती है सोडियम क्लोराइड की हेल्प से। बफरिंग एजेंट जिसमें बोरिक एसिड, जिसको हम बोरेक्स भी कहते हैं, यूज होता है। Thickening agent polyvinyl alcohol, cellulose के डेरिवेटिव्स, ये सब यूज किए जाते हैं। स्टेराइल formulation का इस तरह से हम करते हैं इवैल्यूएशन, ठीक है। तो आप में से किसी को कोई डाउट हो तो नेक्स्ट लेक्चर में पूछ लीजिएगा, ठीक है। आज के लिए इतना काफी है। Thanks for listening, have a nice day.